उत्तराखंड के nainital में एक ऐसी शादी हुई है जो चर्चाओं का विषय बनी हुई है। वर वधू ने मजबूरन पीपीई किट पहनकर शादी रचाई और हर रस्म को पूरा किया। आपको दिखाते हैं जयमाल की वह तस्वीरें जो इस समय देश भर में वायरल हो रही हैं। राज्य सरकार की गाइडलाइंस के अनुसार शादी समारोह में हर किसी की कोरोना रिपोर्ट अनिवार्य की गई है। पीपीई किट पहनकर चर्चित शादी का मामला nainital के कोशिया कुटोली के गांव मदरसा का है। वर वधू और बारातियों की रिपोर्ट आने के बाद पता चला कि दुल्हन कोरोना पॉजिटिव है। ऐसे में शादी करना बड़ा मुश्किल हो गया था और दुल्हन के पॉजिटिव आने के बाद हर तरफ अफरा तफरी मच गई। शादी होनी थी तो दूल्हा दुल्हन के परिवार वाले ऐसी परिस्थितियों में भी शादी के लिए राजी हो गए और उन्होंने रुद्रपुर से आई बारात को पीपीई किट पहनाकर शादी करने की प्रशासन से अनुमति मांगी, जिसमें स्वास्थ्य विभाग ने अपनी ओर से सभी बारातियों को पीपीई किट पहनाई। पॉजिटिव दुल्हन ने हर रस्म को अदा किया और बारात को 14 दिन के लिए पूर्ण रूप से प्रशासन के आदेश पर क्वारंटाइन कर दिया गया है।